गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज की जो हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं वो वॉइड्स के ऊपर है। वॉइड्स मतलब एम्प्टी स्पेस। आप सभी पढ़ चुके हैं कि जब हम एटम्स को अज्यूम करते हैं तो हमने एटम को कैसा एज्यूम किया है बेटे? एटम को हमने स्फेयर एज्यूम किया है, that is just like this. और हम कोई भी पैकिंग के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो हमने पैकिंग को एक तरह से क्यूब की फॉर्म में इमेजिन किया है। तो उसके अंदर अगर हम एटम्स को प्लेस करते हैं किसी भी तरह से, तो आपने ये देखा है कि एटम्स को प्लेस करते हुए काफ़ी सारा स्पेस आपका क्या रह जाता है बेटे? वैकेंट रह जाता है। तो वैकेंट स्पेस का ही दूसरा नाम है बेटे वॉइड। तो आज के लेक्चर में हम ये पढ़ने वाले हैं कि किस किस तरह के वॉइड्स होते हैं और वो कैसे फॉर्म होते हैं। तो ज़रा ध्यान से देखेंगे बेटे, वॉइड्स के बारे में सबसे पहले अगर मैं डेफिनेशन लिखूं तो वॉइड्स क्या होंगे? Empty space. वॉइड्स क्या होंगे बच्चे? एम्प्टी स्पेस होगा। जब आप कोई भी एटम्स की पैकिंग करते हैं तो उसमें जो एम्प्टी स्पेस होगा उस एम्प्टी स्पेस को हमने क्या बोला है? वॉइड्स बोला है। उस एम्प्टी स्पेस को हमने क्या बोला है? वॉइड्स बोला है। Empty space found in any packing. बेटे किसी भी तरह की पैकिंग आप ले लीजिए, चाहे वो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग हो, चाहे वो क्यूबिक क्लोज पैकिंग हो जिसे आप फेस सेंटर्ड भी बोलते हैं, किसी भी तरह की पैकिंग अगर आप ले रहे हैं तो उसमें जो एम्प्टी स्पेस होगा, जहां पर आपके एटम्स नहीं रखे हुए हैं, जो जगह खाली है, उस खाली जगह को नाम हमने दिया है वॉइड्स। उस जगह को नाम हमने क्या दिया है? वॉइड्स। तो वॉइड्स को भी बच्चा जिस तरह से पैकिंग को हमने थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई किया, उसी तरह से वॉइड्स को भी मैं थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई कर रही हूँ। सबसे पहले है बेटे one D, one dimensional void पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे टू डी बेटे, टू डायमेंशनल, और फिर हम पढ़ेंगे बेटे three D, that is three dimensional. तो वॉइड्स भी हमें पैकिंग की तरह तीन डायमेंशंस में पढ़ने हैं, one D, two D and three D. तो सबसे पहले मैं फोकस करती हूँ बेटे about the one D voids पे। वन डी पे जो वॉइड्स है बच्चा, उसका नाम हमने रखा है लीनियर वॉइड। उसका नाम हमने रखा है बेटे लीनियर वॉइड। ये स्पेशली वन डी के लिए काउंट होता है बेटे।
ठीक है। लीनियर वॉइड्स में क्या होता है, जब हम एटम्स को प्लेस करते हैं इन वन डायरेक्शन तो उनके बीच में थोड़ा बहुत स्पेस रह जाता है बेटे, इस तरह से। और उस स्पेस के अंदर अगर मैंने एटम को रख दिया यहाँ पर, तो ये क्या कहलाएगा बेटे, वन डी VOID या फिर वन डायमेंशनल VOID. आपको अच्छे से दिख रहा है बेटे कि इस वाले एटम को कितने एटम्स टच कर रहे हैं, वन और टू। तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ किसका बच्चा, इस दिस पर्टिकुलर VOID का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या कहलाएगा बेटे जी, टू कहलाएगा। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या कहलाएगा, टू कहलाएगा। तो वन डायमेंशनल के अंदर सिर्फ एक ही VOID आपका लाई करता है बेटे, जिसका नाम है लीनियर वॉइड्स, जिसमें हम एटम्स को वन डायरेक्शन में प्लेस करते हैं और उनके बीच में जो स्पेस आ जाता है उसे हम बोलते हैं वन डायमेंशनल VOID, जिसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है बेटे, टू है। उसके बाद हम अगर आगे बात करते हैं that is two D voids बच्चे। टू डी के अंदर सबसे पहले मैं आपको लेके चल रही हूँ बेटे ट्रायंगुलर VOID पे। सबसे पहले आपका आ रहा है ट्रायंगुलर VOID। ये टू डी वॉइड्स है बेटे। ट्रायंगुलर वॉइड्स में होता क्या है, जरा ध्यान से देखेंगे। इस तरह से आप तीन एटम्स को प्लेस करते हैं। मैं आपको स्ट्रक्चर ही बता देती हूँ कि आपको प्लेस कैसे करना है। आप सबको याद होगा पैकिंग के दौरान आप सभी ने हेक्सागोनली एटम्स को प्लेस किया था इस तरह से, याद होगा बेटे जी। तो यहाँ पर जो ये VOID क्रिएट हुआ है, ये वाला, या फिर मैं कह सकती हूँ ये वाला, या फिर ये वाला, तो तीन एटम की वजह से क्रिएट होने वाले VOID को मैंने क्या नाम दे दिया, ट्रायंगुलर VOID। क्या नाम दे दिया, ट्रायंगुलर VOID। तो आप ये अच्छे से जानते हैं, देखो एक ट्रायंगल की फॉर्म बन रही है। अब अगर मुझे यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस पता लगाना है, this is the distance, तो अगर मेरा इसमें कोई छोटा सा एटम मैंने प्लेस करा है बेटे जिसका रेडियस है स्मॉल are, और बड़े वाले इसका मैंने रेडियस ले लिया बेटे आर, और इसका बच्चा रेडियस लिया है मैंने स्मॉल are, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है, ये मैं ट्रायंगल बना रही हूँ आपके सामने, ए बी और ये सी। तो अगर मैं बात करती हूँ बच्चे इन ट्रायंगल ए बी सी, अगर इन ट्रायंगल ए बी सी में बात कर रही हूँ, this is my angle. अब बच्चा टोटल ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, देखो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, R plus R two R, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी बच्चा R plus R two R, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी कितना है बेटे, R plus R two R. तो देखा जाए तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है बेटे इस तरह से, जिसमें इस तरफ भी टू आर है डिस्टेंस Two R and two R. तो एंगल टोटल कितने डिग्री का होगा बच्चा? सिक्सटी डिग्री का। तो हाफ ऑफ द एंगल यहाँ पर कितने डिग्री का आ जाएगा बेटे? थर्टी डिग्री का। अब मेरे पास एक तो ये वाला डिस्टेंस है बेटे, ये वाला ए बी, ए बी को मैंने बोला small R plus capital R, और एक मेरे पास बी सी का डिस्टेंस है बेटे, दैट is capital R. तो मुझे यूज़ करना है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले साइन कोस टेंजेंट। तो मैं कॉस का इस्तेमाल कर सकती हूँ बहुत आसानी से यहाँ पर। तो मैंने जब यहाँ पे कॉस का इस्तेमाल किया तो cos thirty degree is equal to base upon hypotenuse. Base कितना है बेटे? आर अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है बेटे? आर प्लस आर, है ना। तो बेस कितना है बेटे कॉस के लिए? आर अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है बेटे? R plus R. Cos thirty is equal to कितना होता है? Under root three by two is equal to R by में आर प्लस आर. ठीक है, यहाँ से आप चाहें तो इसे सॉल्व कर सकते हैं बहुत ईजिली। कैसे? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो बेटे। यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई अगर आप करोगे तो under root three R plus में under root three R is equal to कितना हो जाएगा बेटे? टू आर. ठीक है, अब आर और आर वाले को अलग अलग कर दीजिए बेटे, तो under root three R is equal to two R minus under root three R. Two R minus under root three की value one point seven three R. तो यहाँ से बच्चा आपके पास कितना आ जाएगा? मैं आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं, मैं आपको डायरेक्ट बता देती हूँ, इतनी बड़ी कैलकुलेशन करने की नीड नहीं पड़ेगी आपको। आप डायरेक्ट भी यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं कि आर बाय are का रेशो आएगा कितना बेटे? Zero point one five five. कितना आएगा बेटे? Zero point one five five. Direct ले लीजिए, आप चाहें तो सॉल्व कर लीजिएगा, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आर बाई are का रेशो आपके पास बहुत आसानी से आ जाएगा। शॉर्टकट अगर आप अपनाना चाहते हैं तो इसको ऐसे कर लीजिए, under root three R plus R is equal to two R. ये आपने कर लिया बेटे। इसको यहाँ नीचे ले जाइए, इसको इसके नीचे ले जाइए और इसको इसके नीचे ले आइए, तो ये बन जाएगा आर प्लस आर बाय में R is equal to two by में अंडर रूट थ्री। इसको आप यहाँ सॉल्व कीजिए भाई, आर बाई are अलग अलग कर सकते हैं ना, तो कितना आ जाएगा आर बाई आर प्लस में स्मॉल आर बाय में R is equal to two by में अंडर रूट थ्री। यहाँ पर वन आ जाएगा बेटे, वन प्लस आर बाय में R is equal to two by में अंडर रूट थ्री। उधर ले जाइए, आर बाय में R is equal to two by में under root three minus one. तो यहाँ से आपके पास सॉल्व करके सेम आएगा ज़ीरो पॉइंट वन फाइव फाइव। तो ट्रायंगुलर VOID के अंदर आर बाय are का रेशो कितना आया बेटे? Zero point one five five.
ट्रायंगुलर VOID कैसे बनी है मैं दोबारा बता रही हूँ आपको। आपने इस तरह से हेक्सागोनली एटम्स को रखा बेटे, तो हेक्सागोनली एटम्स को आपने जब अरेंज किया तो ये जो स्पेस क्रिएट हुआ तीन तीन एटम की वजह से, ये वाला, इस VOID का नाम हमने क्या दे दिया, ट्रायंगुलर VOID, ट्रायंगुलर VOID। अब ट्रायंगुलर VOID में जो एटम है बेटे उसको कितने एटम्स टच कर रहे हैं बेटे, थ्री एटम्स टच कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा बेटे, थ्री होगा। तो फर्स्ट टाइप की VOID मैंने आपको बताई बेटे लीनियर VOID, जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर टू है जो कि वन डायमेंशनल है। सेकंड VOID मैंने आपको बताई बेटे टू डी की VOID, that is triangular VOID। अब आगे बढ़ते हैं बेटे, नेक्स्ट मैं थर्ड टाइप की VOID आपको बता रही हूँ बेटे। थर्ड is tetrahedral VOID। आपको पता है ये थ्री डी VOID है बच्चे। टेट्राहेड्रल VOID के बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं किस तरह से बनेगी। जैसे आपने हेक्सागोनली एटम्स को प्लेस किया था बेटे कुछ इस तरह से, तो आपने पढ़ा कि यहाँ पर जो VOID बनती है वो ट्रायंगुलर VOID बनती है। बिल्कुल करेक्ट है बेटे, ट्रायंगुलर VOID बनेगी इन वन लेयर। मैंने क्या किया है, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में एटम को इस तरह से ऊपर से ढका था कि जो ट्रायंगुलर VOID है बेटे उसको इस तरह से मैं ढक रही हूँ, इस तरह से, ठीक है, या इस तरह से डार्क कर रही हूँ मैं इस तरह से बेटे। मतलब ध्यान से समझिए कि मैंने तीन एटम्स को लिया बेटे इस तरह से, और ये VOID मेरी बन गई ट्रायंगुलर VOID बेटे, है ना। अब मैंने एक एटम और लिया, उस पर ऐसे इसको ढक दिया, तीन को ऐसे ऊपर से मैंने ऐसे ढक दिया, तो जो VOID क्रिएट होगी उस VOID का नाम क्या दिया बेटे हमने, टेट्राहेड्रल VOID। उस VOID का नाम हमने दिया बेटे टेट्राहेड्रल VOID। तो जरा टेट्राहेड्रल VOID की कैलकुलेशन पढ़ते हैं। टेट्राहेड्रल के बारे में आप इलेवेंथ क्लास में सी एच फोर का स्ट्रक्चर पढ़ के आए थे बेटे। एक एटम यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, है ना, कुछ इस तरह से आप पढ़ के आए हैं। तो ज़रा मैं इसी टाइप का अगर स्ट्रक्चर बनाऊं, इसमें लूँ मैं इसी टाइप का स्ट्रक्चर, तो किस तरह से मैं देखूंगी। सिंपल इसको अगर मैं लूँ तो ये एंगल होता है बेटे 109 डिग्री एंड 28 सेकेंड का।
कितना हो गया बच्चा? 109 डिग्री एंड 28 सेकेंड्स का। तो आप अगर ज़रा इसको कंपेयर करना प्लीज़ इससे, मैं फिगर दोबारा से बना रही हूँ, डायग्राम दोबारा बना रही हूँ, प्लीज़ इसे कंपेयर कीजिएगा। इस तरह से मैंने स्ट्रक्चर लिया है बेटे। इसके अंदर ये वाला जो एटम है ना बेटे, ये डार्क वाले जो मैं डार्क कर रही हूँ, ये ये वाला एटम है, ये वाला एटम है, ठीक है। और इसके ऊपर एक एटम रखा हुआ है, तो ये वाला एटम जो है ये वन कहलाएगा बेटे, वन टू और थ्री। तो इसको टच कर रहे हैं बेटे वन टू और थ्री, और चौथा इसके ऊपर रख रखा है मैंने, ध्यान से समझिएगा मेरी बात, चौथा इसके क्या रख रखा है बेटे, ऊपर रख रखा है। तो अगर मैं इस स्ट्रक्चर को कुछ इस तरह से बना दूं, थोड़ा सा और एक्सपेंड कर दूं आगे, तो एक तरह से बेटे आप इसमें समझ लीजिए, इसमें आपको समझना आसान रहेगा। ये जो मैंने ब्लैक पार्ट किया है ये मेरा सेंटर वाला आइटम है बेटे, ये यहाँ हो गया, ये यहाँ पर है, ठीक है। वन नंबर ये आ गया बच्चा, टू नंबर ये आ गया और थ्री नंबर ये आ गया। आप अच्छे से जानते हैं ये एंगल भी 109 है, ये भी 109 है, ये भी 109 है, ये भी 109 है। ये सभी एंगल्स 109 डिग्री एंड 28 सेकंड्स के होते हैं। तो इसका मतलब यहाँ से यहाँ ये जो एंगल बना, ये टोटल, ये वाला, ये जो टोटल एंगल है ये कितने का होगा बेटा, 109 डिग्री और 28 सेकंड्स का होगा, है ना। और अगर मैं इसको निकालने के लिए हाफ ऑफ द एरिया का इस्तेमाल करूँ इस तरह से, नहीं समझे मेरी बात। इमेजिन मैं थोड़ा सा डायग्राम डॉटेड में बनाती हूँ, आपको और अच्छे से समझ आएगा बेटे, एक बार और समझने की कोशिश कीजिएगा। ये आपकी फर्स्ट लेयर है बेटे, this is your first layer, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट लेयर है। इसके ऊपर मैंने डॉटेड एक एटम रख दिया जो आपकी सेकंड लेयर में ऊपर ढका हुआ है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से मैं इसको बना सकती हूँ। ये मेरा डॉटेड एटम है बेटे जो मैंने सेकंड लेयर में ढक रखा है, और मेरी फर्स्ट लेयर में इस तरह से ये एटम्स मुझे दो नज़र आ रहे हैं, पीछे एक होगा पीछे की तरफ इस तरह से, ठीक है, इस तरह से तीन है। और ये एटम मैंने यहाँ बीच में रख रखा है बेटे, इस एटम को मैंने कहाँ रख रखा है, इसे बीच में। ज़रा ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इस ये पूरा ट्रायंगल लेती हूँ ऐसे ए बी सी, तो तो ये एंगल बच्चा पूरा है कितना, 109.28।
लेकिन मैं ले रही हूँ बेटे A B D, A B और ये डी, ये राइट एंगल ट्रायंगल ले रही हूँ मैं। I am taking this right angle triangle. तो अगर मैं राइट एंगल ट्रायंगल ले रही हूँ तो ये जो शेडेड वाला मेरा एंगल है ये कितना हो जाएगा बेटे, one zero nine point two eight by two हो जाएगा। तो दिस डिस्टेंस बाय में दिस डिस्टेंस, दैट इज, देखिए पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, that is perpendicular by hypotenuse, यही तो लिया है मैंने, परपेंडिकुलर ए डी बाय में हाइपोटेन्यूज ए बी, तो ए डी बाय में A B, A D by में A B is equal to sine one zero nine point two eight by two. अब बच्चा बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा एंगल बन गया ना यहाँ पर, तो इसीलिए इस केस के अंदर भी आप डायरेक्ट वैल्यू याद रख सकते हैं। देखिए उसके अंदर सॉल्व करना आसान था, मैंने आपको बता दिया था। यहाँ पर अगर आप वैल्यू लेंगे तो लगभग 54 पॉइंट समथिंग करके एंगल आएगा, जिसकी एग्जैक्ट वैल्यू आपको नहीं पता, आपको रेडियंस वगैरह के, वगैरह करके कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो इतनी डीप कैलकुलेशन केमिस्ट्री में नीड नहीं है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट लिख सकते हैं बेटे आर बाय are इस केस में आएगा 0.225। तो आपने देखा कि अगर मैंने ट्रायंगुलर VOID की बात, बात की तो ट्रायंगुलर VOID में ये आर बाय are की रेशो आई थी 0.155, मतलब साइज छोटा था। अब मैंने अगर एटम्स को लिया चार्ट को टच करने वाला, दैट is three D के अंदर मैंने टेट्राहेड्रल VOID को लिया जिसमें तीन एटम नीचे रखे हुए हैं, ट्रायंगुलर को ऊपर से ढक दिया, तो टचिंग एटम कितने हो गए बेटे, कोऑर्डिनेशन कितना हो गया इसका, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया बेटे, 4। तो आपके लिए क्लियर है कि कोऑर्डिनेशन नंबर जैसे जैसे बढ़ रहा है बेटे वैसे वैसे आर बाय are की रेशो भी बढ़ रही है। ये तो सिंपल सी बात है कि अगर मैं कोई छोटा सा एटम लूँ बच्चा, इतना सा बिल्कुल बारीक सा, तो उसको टच करने वाले नंबर ऑफ एटम्स क्या होंगे, कम होंगे। अगर मैं बड़ा एटम लूँ तो उसको साइड से, इधर से, इधर से, ऊपर से, नीचे से टच करने वाले नंबर ऑफ एटम्स क्या होते, होते चले जाएँगे, बढ़ते चले जाएँगे। इसका मतलब सबसे छोटा VOID कौन सा था आपका, लीनियर। उससे बड़ा VOID आपका कौन सा था बेटे, ट्रायंगुलर। उससे बड़ा VOID आपका कौन सा है बेटे, टेट्राहेड्रल। और उससे भी बड़ा VOID है आपका that is last octahedral, that is octahedral. देखिए सिर्फ इसी की कैलकुलेशन एक ऐसी है थोड़ी सी कंफ्यूजिंग जो मैंने आपको नहीं करवाई है, आप चाहें तो कर सकते हैं इसे भी, बट थोड़ी कंफ्यूजिंग होती है। फोर्थ मैं आपको ले रही हूँ बेटे ऑक्टाहेड्रल VOID।
Octahedral void. अगर मैं नेक्स्ट आपका ले रही हूँ बच्चा ऑक्टाहेड्रल VOID, तो केमिकल बॉन्डिंग के अंदर आपने ऑक्टाहेड्रल के बारे में ऑलरेडी पढ़ा था कि ए बी सी डी कि चार एटम यहाँ होंगे बेटे, एक एटम ऊपर से आता है और एक एटम नीचे से टच करता है। ये आप पढ़ चुके हैं इन ऑक्टाहेड्रल VOID. और यहाँ पर सभी के बीच में एंगल कितने डिग्री का आपने पढ़ा है बेटे, 90 डिग्री का एंगल आपका होता है, है ना, ये चीज़ आप पढ़ चुके हैं। तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स आपके फॉर्म कब होते हैं, देखो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया, इस एटम को कितने टच करेंगे, एक दो तीन चार, ऊपर से एक पाँच और एक नीचे से छः। तो इस टाइप का VOID का आपका क्या बना बच्चा, ऑक्टाहेड्रल VOID बना। तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑक्टाहेड्रल VOID का कितना हो गया बच्चे, सिक्स हो गया। सो बेटा जी हम बात कर रहे हैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की। मैंने आपको बताया ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स आपने पढ़ा है इलेवेंथ में, इस तरह से चार एटम्स लगे होते हैं बेटे, एक ऊपर से आता है और एक नीचे से आता है। तो आपका जो सिक्स टचिंग एटम्स हो जाते हैं, that means coordination number कितना होता है, सिक्स होता है, है ना। तो इस टाइप का स्ट्रक्चर अगर मैं बनाऊं कि this is my octahedral void, ज़रा ध्यान से देखिए, तो मैंने कुछ इस तरह से बनाया बेटे, एक एटम ऊपर से आ रहा है बच्चा, एक एटम नीचे से टच कर रहा है, और आपको पता है ये एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है, ठीक है। तो इसको अगर मैं बनाना चाहूँ तो कुछ इस तरह से बना सकती हूँ बेटे, टू, आपको पता है ये these are touching, three four, ठीक है, फोर एटम्स हैं। एक मैंने ऊपर से इस तरह से लगाया बच्चा और एक इसी तरह से डॉटेड फॉर्म में नीचे से है, मतलब सबसे पहले मैंने लगाया है एक एटम, उसके बाद, बाद मेरे हैं बेटे इस तरह से फोर एटम्स हैं, ठीक है, ऐसे रखे हुए हैं, उसके बाद मेरा एक है। तो इस तरह से ये जो VOID बना है, यहाँ पर जो VOID क्रिएट होगा that is octahedral VOID। तो ऑक्टाहेड्रल VOID की स्टडी करने के लिए मैंने क्या किया है, चार एटम्स को लिया है इस तरह से, क्योंकि ये जो बीच में वॉइडल स्पेस बना है that is octahedral, है ना। तो ऑक्टाहेड्रल बच्चा यहाँ से यहाँ तक ऐसे आएगा, ये डिस्टेंस सेम हो गया बच्चा आर प्लस आर, ये डिस्टेंस बच्चा आर हो गया है, है ना। तो आपका पास क्या क्या है जरा ध्यान दीजिए, हाइपोटेन्यूज है और क्या है? बेस है। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो आप क्या लगाएंगे बेस और हाइपोटेन्यूज में? कॉस। कॉस एंगल कितने का होगा? ये पूरा एंगल कितने का होता है बच्चा? 90 का। तो ये वाला इतना एंगल कितने का होगा? 45 डिग्री का। कॉस 45 डिग्रीज, बेस कितना है बेटे? आर, बाय में हाइपोटेन्यूज कितना है बेटे? आर प्लस आर. ठीक है, cos 45 degree is equal to क्या है? 1 by under root two is equal to R by में आर प्लस आर. इनवर्स कर दीजिए बेटे, आर प्लस आर बाय में R is equal to 1 by under root two. इसको आप डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 1 plus R by R is equal to 1 by under root two. ठीक है, तो यहाँ से सॉरी अगर आप रिवर्स करेंगे आएगा बच्चे अंडर रूट टू, ये आएगा अंडर रूट टू। ठीक है, तो यहाँ से अगर आप वैल्यू निकालेंगे बेटे R by R is equal to under root two, one उधर जाएगा बच्चा माइनस हो जाएगा, under root two minus one, तो R by R is equal to one point four one four minus one, R by R is equal to कितना हो गया बच्चा? Zero point four one four. तो आपने देखा कि टेट्राहेड्रल के अंदर जो आपकी आई थी डिस्टेंस वो कितना आया था बेटे जी? अप्रॉक्सीमेटली 0.255। तो ऑक्टाहेड्रल में आपका कितना आया? 0.414। तो सबसे पहले आपको, आपने कौन सा VOID देखा बच्चा यहाँ पर? लीनियर वॉइड्स पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे हमने स्टडी किया ट्रायंगुलर VOID बेटे, और तीसरे नंबर पे हमने स्टडी किया बेटे टेट्राहेड्रल VOID, और चौथे नंबर पे हमने स्टडी किया बेटे ऑक्टाहेड्रल VOID। फिफ्थ आपका लास्ट VOID है बच्चा, जिसे हम बोलते हैं क्यूबिकल VOID। तो लास्ट VOID है बच्चा, इसको और देखिए, fifth type of VOID is cubical VOID। Cubical VOID कैसे बनेगा वो और देखिए भाई। देखिए राजे, फिफ्थ is cubical VOID। ठीक है, क्यूबिकल VOID कैसे बनेगा बेटे? मैंने इस तरह से क्यूब ले लिया, इस तरह से बच्चा, और मेरे को पता है ये चार एटम्स हैं एक दूसरे को टच कर रहे हैं बेटे, इन टचिंग।
in touch. ऊपर वाले चार भी एक दूसरे को टच कर रहे हैं बेटे जी। तो सिंपल है बच्चा, चार एटम्स की लेयर आपने लगाई इस तरह से, उसके ऊपर चार एटम्स की लेयर आपने लगा दी बेटे इस तरह से, ये इसके ऊपर आ गया ऐसे। तो जो बीच में VOID क्रिएट होगा उसको मैंने क्या नाम दे दिया बच्चा, क्यूबिकल VOID, क्योंकि वो क्यूब में क्रिएट हुआ है बच्चे, तो क्या नाम दे दिया हमने, क्यूबिकल VOID। तो क्यूबिकल VOID क्या है बेटे, फर्स्ट लेयर लगाई आपने एक दो तीन चार, चार बॉल्स आपने एक साथ रखी हैं तो फर्स्ट लेयर बन गई, ठीक है। सेकंड लेयर बन गई बेटे चार एटम्स की, तो जो बीच में होल क्रिएट हो जाएगा, बीच में जो जगह क्रिएट हो जाएगी चार एटम की लेयर और ऊपर चार एटम की लेयर जो आपने रखी इस तरह से, तो बीच में जो स्पेस क्रिएट हो जाएगा उसे हम बोलेंगे क्यूबिकल VOID। तो अगर हम क्यूबिकल VOID का डिस्टेंस देखें बेटे, तो यहाँ मैंने एटम रख दिया जिसकी वैल्यू मैंने क्या रख दी बच्चा, रेडियस कितनी है VOID वाले की हमने स्मॉल are माननी है, तो ये दो आर यूज हो रहे हैं ना, तो टू are हो जाएगी। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आप अच्छे से जानते हैं बच्चे, बॉडी सेंटर है ये, और body centre is equal to मैंने आपको निकलवा रखा है अंडर रूट थ्री है बेटे, पहले वाले लेक्चर्स में हम पढ़ चुके हैं। Is equal to बच्चा एक आर इसका यूज हुआ है, एक इसका, तो R plus R, two R बच्चा डायरेक्ट में लिख देती हूँ, प्लस दो VOID वाले के यूज हुए हैं छोटे वाले के, तो टू are, तो under root three A by two is equal to R plus में स्मॉल are, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिए बच्चा जी, ए is equal to क्या है, मैंने बोला ये टच में है, टच में है तो ये डिस्टेंस ए है बेटे, और अगर atoms are touching each other तो ए is equal to कितना हो जाएगा, two R. A is equal to कितना हो जाएगा, टू are. तो ए की जगह मैं पुट कर दूंगी टू are बेटे, तो अंडर रूट थ्री इंटू में टू are, कौन सा, कैपिटल वाला, बाय में two is equal to R plus में are, to से टू कैंसिल बच्चे, तो under root three R is equal to आ गया आर प्लस में आर। आप इसको बाय में ले जाइए, इसको यहाँ ले जाइए नीचे, तो आपके पास क्या आ जाएगा, under root three is equal to, देखिए आर प्लस आर, ये आर इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो आर प्लस आर बाय में आर, ठीक है। ध्यान से देखिए, इसे सॉल्व करेंगे तो वन प्लस में आर बाय are हो जाएगा, अंडर रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, इसको इधर ले आइए, one point seven three two minus one R by में आर, तो आर बाय में आर की रेशो कितनी आ गई बेटे, पॉइंट सेवन थ्री टू। तो आप अगर ऑक्टाहेड्रल VOID की बात करें तो उसमें कितना आया था, ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर, तो अगर क्यूबिकल VOID में बात करें तो ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री टू। तो आपने अब तक वॉइड्स के कितने टाइप्स पढ़े हैं, एक बार दोबारा से देखेंगे हम। आज के लेक्चर में हमने क्या किया है, वॉइड्स में हमने सबसे पहले पढ़ा बच्चा लीनियर VOID, जिसमें हमने सिर्फ कोऑर्डिनेशन नंबर पढ़ा that is to. Second हमने पढ़ा बेटे ट्रायंगुलर VOID, जिसमें हमने कोऑर्डिनेशन नंबर पढ़ा बेटे थ्री, और आर बाय आर की रेशो हमने कितनी पढ़ी बेटे 0.155। तीसरा हमने पढ़ा बेटे टेट्राहेड्रल VOID, जिसमें हमने आर बाय आर की रेशो कितनी पढ़ी बेटे 0.225, और कोऑर्डिनेशन नंबर हमारा यहाँ इंक्रीज होकर कितना हो गया बेटे 4। फोर्थ हमने पढ़ा बेटे ऑक्टाहेड्रल VOID, जिसमें हमने आर बाय आर की रेशो पढ़ी बेटे 0.414, और कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ बढ़ के कितना हो गया बेटे 6। और फिफ्थ टाइप हमने पढ़ी बेटे क्यूबिकल VOID, जिसमें आर बाय आर की रेशो कितनी होगी बेटे 0.732, और कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया बेटे 4 नीचे वाले और 4 ऊपर वाले, that is 8। तो आज के लेक्चर में हमने वॉइड्स के बारे में जाना कि वॉइड्स होता क्या है और वन डी, टू डी और थ्री डी के अंदर टोटल कितने टाइप्स के वॉइड्स एक्चुअलिटी में लाई करते हैं। तो टोटल यहाँ पर 5 टाइप्स ऑफ वॉइड्स लाई करते हैं बेटे। 5 के 5 वॉइड्स का मैंने आर बाय आर रेशो आपको बताया है। यहाँ पर एक बात आपको फिक्स करनी है, जो कैपिटल आर है that is the radius of atom, और जो स्मॉल are है that is the VOID, जो आपका अंदर VOID बनेगा कि अगर आप सेम टाइप ऑफ एटम्स रखते हैं 1 2 और 1 3 ट्रायंगुलर VOID में, तो बीच में जो छेद बनेगा वो बहुत छोटा बनेगा बेटे। तो आपको बीच में जो एटम रखना है वो छोटे साइज का ही रखना है कि उसके अंदर वो परफेक्टली फिट हो जाए। तो ऑब्वियसली बात है कि VOID वाला ratio small R will be क्या होगा, वॉइडल रेशो है। जो एटम आपने VOID में रखा था उस एटम का रेशो है बेटे स्मॉल are, और बड़े वाला आर आपका क्या है बेटे, रेडियस ऑफ एटम है। तो अगर आप मतलब इसको ध्यान रखिएगा, that is for the VOID and that is for the atom. तो गाइज अगर इस टॉपिक में वॉइड्स के टॉपिक में आपका कोई भी डाउट हो तो मुझे please let me know. Next lecture में, that is कल वाले लेक्चर में, हम ये पढ़ेंगे कि टेट्राहेड्रल वॉइड्स कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, what is the position, octahedral voids कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, उनकी क्या पोजीशंस हैं, और अगर इन पोजीशंस को हम देखें तो उसके साथ एचसीपी और सीसीपी, क्योंकि आपके दो ही पैकिंग है, एचसीपी एंड सीसीपी, तो एचसीपी और सीसीपी पैकिंग्स के अंदर कितने वॉइड्स टोटल होते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में we will discuss tomorrow. ठीक है, आज के टॉपिक में कोई भी अगर डाउट हो तो बेटा मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, या you can call मी, और व्हाट्सएप नंबर मेरा ऑलरेडी मैंशनड है, आप अगर लिंक को ओपन करके अबाउट्स के अंदर जाएंगे तो उसके अंदर सारी डिटेल्स मैसेज है। अगर कोई भी डाउट हो, कुछ भी अगर आपको पूछना हो तो just make me a call and you can just message me in the comment box. Thank you guys, आज का लेक्चर इतना ही है।